नमस्कार, मैं हूं रूप सिंह गुसाई और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel ANCINDIA, खबरों में खबर, आपकी खबर। जी हां, मैं इस वक्त मौजूद हूं बलजीत नगर क्षेत्र में और आज की वीडियो बनाने का मतलब मकसद केवल इतना है कि ताकि लोगों को प्रेरणा मिल सके। मेरे साथ बलजीत नगर के ही एक निवासी बाबूलाल जी बैठे हैं, जो कि रहने को तो उत्तर प्रदेश बिजनौर के रहने वाले हैं, लेकिन वो पिछले काफ़ी सालों से यहाँ बलजीत नगर एरिया में ही रहते हैं। और इनके साथ जो पिछले तीन सालों में जो घटनाएं हुई, वो एक के बाद एक ऐसी घटना थी जो कि आदमी को बुरी तरह से तोड़ दे, लेकिन उसके बावजूद भी ये अपने हिम्मत और हौसले के चलते इस ज़िंदगी को जी रहे हैं, ज़िंदगी के सफ़र को पूरा कर रहे हैं, अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं। मैं बताना चाहूँगा कि इनके साथ पिछले तीन सालों में इनको प्रॉब्लम हुई और इनको अपनी एक टांग कटवानी पड़ी, दाईं टांग। उस उसके बाद इनका जो है नवरात्रों के पहले पहले ही दिन में जो है एक इनका लड़का गुजर गया।
लड़का गया बाहर।
उसके बाद इनकी आंखों की रोशनी चली गई। अभी इन्होंने जो है आंखों में लेंस लगवाया हुआ है, अपनी दाईं टांग में जो है नकली टांग लगवाई हुई है और अपना काम धंधा करके, मेहनत कर करके अपना जो है ज़िंदगी को गुजार रहे हैं। तो बाबूलाल जी, बहुत स्वा बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। आपके इस हौसले को, आपके इस जज्बे को हम सलाम करते हैं ANCINDIA की ओर से। आप बताएं अपना थोड़ा सा हमारे दर्शकों को, ताकि उनको हौसला मिले, उनको
हिम्मत होनी चाहिए बस, बुजदिली नहीं होनी चाहिए इंसान के अंदर, हौसले से जीना चाहिए। देखो मेरा 20 साल का लड़का चला गया, बारहवीं में पढ़ रहा था, चोरी होगी मेरे घर में, आंखों से चला गया, फिर लॉकडाउन लग गया, फिर भी हमने हिम्मत नहीं हारी, आज भी मेहनत करते हैं।
आपकी टांग कैसे चली, क्या तकलीफ हो गई?
सिर्फ मतलब छलका सा पड़ा था, रिफेक्शन हुआ, मतलब ना टांग कटवानी पड़ी।
अच्छा, और आप आपके आंखों की रोशनी भी आपने बताया चली गई, लेंस लगवाया हुआ है।
हम्म। हाँ, लेंस लगा हुआ है, दोनों आंखों में लेंस लगा हुआ है।
तो आप देख पा रहे हैं अभी इन आंखों से?
हाँ, सही सही देख पा रहे हैं वैसे तो।
कितना खर्चा इन आंखों के लेंस में आया?
बीस हजार रुपये करीब।
अच्छा, और ये जो नकली टांग जो आपकी लगी है, जो कृत्रिम टांग है जो, इसमें कितना खर्चा आया?
हम्म, हम्म। इसमें आने जाने का किराया भाड़ा मतलब राजेंद्र नगर से लगवाइए, देखो उसमें झूठ नहीं बोलूँगा मैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, किसी मतलब संस्थान के द्वारा लगाई गई है।
हम्म, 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 हम्म।
अच्छा अच्छा, तो आप क्या काम करते हैं?
हाँ, सिलाई का।
सिलाई का। आपके बीवी बच्चे, कितना परिवार है आपका?
अब एक लड़का एक लड़की है, एक बीवी है।
अच्छा, एक लड़का था जो गुजर गया।
हाँ, दो लड़के थे पहले।
ठीक है, ठीक है।
हम्म।
आप क्या क्या कहना चाहेंगे दर्शकों को?
दर्शकों को हिम्मत होनी चाहिए, बस हौसला मतलब ना हौसला बुलंद रखना चाहिए इंसान को, कभी हिम्मत नहीं तोड़नी चाहिए, बस यही कहना चाहूँगा मैं।
अभी आप काम कर रहे हैं?
काम कर रहे हैं।
क्या काम करते हैं आप?
सिलाई का।
सिलाई का। सिलाई में क्या?
सिलाई में कोट मास्टर हूँ मैं।
आप बता रहे थे आप जहाँ काम करते हैं वहाँ आपके जो मालिक हैं उनकी ओर से आपको कुछ परेशानी उठानी पड़ रही है, क्या क्या?
हाँ पैसा नहीं है, पैसे नहीं देता टाइम पे मतलब ना टाइम पे पैसे नहीं देता।
हाँ, ये बता रहे हैं कि मतलब काम करने के बाद जो है समय पर इनका पैसा इनको नहीं मिल पाता, जिससे दिक्कत आती है, क्योंकि आदमी कोई भी काम करता है तो पैसा कमाने के लिए काम करता है, जिससे कि उसका जीवन व्यापन हो, परिवार चल सके। तो मतलब समय पे पैसा नहीं मिलता।
समय पे पैसा नहीं मिलता।
अभी आज के समय में आप एक दिन में लगभग कितना?
अब अब तुम लगा लो पिछले चौदह तारीख को पेमेंट दी थी आज कौन सी तारीख है? आज सोलह है।
अच्छा अच्छा।
अब बताओ एक महीने में मतलब कैसे गुजारा चलेगा?
तो पूरा महीना जो चौदह से सोलह के बीच में अब तक काम किया उसका कोई पैसा ही नहीं मिला?
को, कोई पैसा नहीं मिला सिर्फ़ पच्चीस सौ रुपये मिले तो पच्चीस सौ रुपये में घर चलता है।
तो जो भी ये वीडियो देख रहे हैं या जहाँ ये काम करते हैं, अगर उन तक ये आवाज़ जा रही है, ये वीडियो जा रही है, तो मैं तो केवल इतना कहूँगा कि सर आपसे गुजारिश करूँगा कि जो है कोई भी व्यक्ति हो जो आपके यहाँ काम करता है, कम से कम समय पर उसका पैसा दे दे, काम करने के बाद तो उसका पैसा दे दीजिए।
हाँ जी सर जी। देखो मजदूर को क्या चाहिए? मजदूर को टाइम पे पैसा चाहिए काम करने में पीछे नहीं हटता। मैं दो कल छुट्टी मारा इसी वजह से आज फिर छुट्टी। सर जब पैसा टाइम पर नहीं मिलेगा तो बताओ क्या करें हम?
आपके जो बच्चे हैं वो कितने बड़े हैं?
मेरा लड़का बड़ा वाला मतलब जो ना इक्कीस साल का है लड़की अट्ठारह साल की।
तो बच्चे अभी पढ़ रहे हैं या कहीं काम कर रहे हैं?
नहीं लड़का काम करता है।
अच्छा,
हाँ लड़की मतलब ना पढ़ रही है अभी।
चलो वो लड़का काम करता है तो उससे भी कुछ हेल्प हो जाती होगी।
हाँ थोड़ा थोड़ा हेल्प हो जाती है इसी वजह से मतलब थोड़ा गुजारा चल जाता है।
चलिए ठीक है सर, आपसे मिलकर के और आपकी पीड़ा को जान करके जो है बड़ा दुख हुआ है, और बस ईश्वर से यही प्रार्थना करूँगा कि जो है ऐसे व्यक्तियों को और भी हिम्मत दें, ऐसे लोगों से हमें प्रेरणा मिलती है। तो मैं अपने सभी दर्शकों से जो है इस वीडियो के साथ विदा लेता हूँ और निवेदन करता हूँ कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने लोगों में शेयर करें, ताकि जो आजकल छोटी-छोटी बात पर लोग जो है कोई भी दुख तकलीफ़ हुई घर में आपस में लड़ने झगड़ने लगते हैं, यहाँ तक कि आत्महत्या कर लेते हैं, हैं और क्या नाम है अपना,
सर ऐसा आता है हिम्मत टूट जाती है ऐसा होता है। सर ऐसा होता है क्योंकि मेरी भी हिम्मत कई दफ़े टूट चुकी है मगर फिर भी मैंने अपना हौसला बनाया।
आपने बताया बीच में अभी बात हो रही थी कि आप एक बारी रेलवे लाइन तक,
हम्म हम्म। हाँ रे, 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 रेलवे लाइन पे चला गया था मैं। जाते जाते फिर मतलब ना लोग मुझे क्या कहेंगे? बुझ दिल कहेंगे बुझ दिल बुझ दिल की मौत मरा।
तो मैं वापसी आ गया।
बहुत बड़ी बात है कि इनके मतलब हर इंसान के जीवन में, क्योंकि हम लोग एक कॉमन लोग हैं, नॉर्मल व्यक्ति हैं, साधारण व्यक्ति हैं, एक बारी जीवन में सभी के साथ परेशानी चलती है और कहीं ना कहीं दिमाग घूमता है और ऐसा मन कर जाता है कि आत्महत्या कर लो, अब मेरे पास कुछ नहीं बचा। लेकिन ये रास्ता नहीं है, ये उपाय नहीं है, क्योंकि ईश्वर ने हमें ये जो है ज़िंदगी दी है, मानव रूप दिया है, इंसान की योनि में हम लोग पैदा हुए हैं और ये बहुत बड़ी नेमत है ईश्वर की और इसे हमें
ये उपाय संघर्ष करो, लड़ते लड़ते मतलब लड़ते लड़ते संघर्ष करो उससे, मतलब ये ना देखो एक बात बताऊं, मौत तो इंसान मतलब कई मौतें मरता है, कई मौतें मरता है, मगर संघर्ष करोगे आपको हमेशा जब अच्छाई नहीं रही, वो बुराई नहीं रही तो अच्छाई भी नहीं रहेगी, अच्छाई नहीं रही तो बुराई भी नहीं रहेगी। आपको देखो संघर्ष करना है, बुरी दिल की मौत जो मरता है ना उसके अंदर दुनिया क्या निकालती है, ये साला घटिया इंसान था, करके नहीं खाया गया, ये नहीं वो नहीं, मतलब पचास बातें होती हैं, तो उसकी बुराई होती है। अब हम संघर्ष कर रहे हैं ना, लोग भाई अगला लंगड़ा होके भी, आंखों का अंधा होके भी, मतलब संघर्ष, चोरी भी होगी घर में, लड़का भी चला गया, फिर भी संघर्ष कर रहे हैं ना। संघर्ष करो, जीवन सबसे बड़ा, भगवान ने उसकी लीला वो ही जानेगा, पता नहीं कौन से कर्मों की सजा होती है कौन सी नहीं। बस मैं तो इतना ही सर जी, इतना ही कहना चाहूँगा, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं।
बहुत धन्यवाद, आपने इतनी बड़ी बातें हमारे चैनल के माध्यम से अपने लोगों के साथ शेयर करी। Thank you so much. तो आप सबसे निवेदन है मेरा कि जिन्होंने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इस तरह की MOTIVATIONALvideo और आपकी लोकल न्यूज़ और जो भी इंटरनेशनल लेवल की जो भी न्यूज़ होंगी हम इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचाते रहेंगे। धन्यवाद। अपने दर्शकों से मैं एक निवेदन और करना चाहूँगा कि इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको इनके प्रति दया भाव या सहानुभूति आती है आपके मन में तो, और यदि आप इनकी कोई आर्थिक रूप से मदद करना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आपकी मदद को हम सीधा इन तक पहुंचा देंगे। धन्यवाद।